हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं vanishing time a boy who return movie की। तो चलिए शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में एक चाइल्ड थेरेपिस्ट सूरिन नाम की लड़की का इंटरव्यू लेती है, जब सूरिन स्पष्ट रूप से घबरा जाती है। इंटरव्यू रिकॉर्ड करने के लिए डॉक्टर ने लगाया कैमरा। वह उसे शुरू से कहानी सुनाने के लिए कहती है। सूरिन यह कहकर शुरुआत करती है कि उसकी माँ ने कुछ साल पहले ही दोक्यून से शादी की थी। शादी के तुरंत बाद उसकी माँ की मृत्यु हो गई और तब से वह सूरिन दोक्यून के साथ रह रही है। उन्हें एक होनो नाम के कंस्ट्रक्शन साइट पर शिफ्ट किया गया है। अपनी माँ की मृत्यु के बाद सूरिन कभी खुश नहीं रही। वह ज़्यादा बात नहीं करती और अपने सौतेले पिता को पसंद नहीं करती है। उसे उस आइलैंड पर एक नए स्कूल में एडमिशन कराया गया, जहां उसे कई दोस्त बनाने के मौके मिले, लेकिन वह अकेला रहना पसंद करती है। उसके सौतेले पिता को एक सुरंग कंस्ट्रक्शन साइट में चीफ के रूप में रात भर काम करना पड़ता है। कंस्ट्रक्शन के दौरान होने वाले विस्फोट के कारण वहां के रहवासियों को कंस्ट्रक्शन साइट से दूर रहने के लिए कहा गया है। एक रात सूरिन अपने फोन को देखती है और वह वॉर्म होल के बारे में ब्लॉग में कमेंट पढ़ती है, जबकि उसकी मां की मृत्यु हो गई है। तो सूरिन दुनिया से भाग जाना चाहती थी और ऐसा करने का तरीका खोज रही थी और उसे वॉर्म होल और सुपर नेचुरल पावर के बारे में पता चला और उसमें उसकी दिलचस्पी बढ़ गई। वह स्कूल के कंप्यूटर पर भी ऐसे टॉपिक पर इंटरनेट पर लोगों से बात करती। वह गलती से अपना कंप्यूटर खुला छोड़ देती है, जिससे उसके क्लासमेट उसकी कमेंट को पढ़ लेते हैं और उसका मजाक उड़ाते हैं। घर लौटते समय सूरिन की मुलाकात सुमिंग नाम के एक लड़के से होती है, जो कि एक अनाथाश्रय में रहता है। सुमिंग अपना परिचय देता है और सूरिन से दोस्ती करने की कोशिश करता है, लेकिन वह उसे नज़रअंदाज कर देती है। अगले दिन दोपहर के लंच टाइम के दौरान सूरिन सुमिंग और उसके दोस्त के साथ वॉर्म होल पर उसके ब्लॉग के बारे में बात करते हैं। सुमिंग इसे पढ़ने के बाद दूसरे डायमेंशन में इंटर करने का दावा करता है। उस दिन जब वह घर जा रही थी, सुमिंग उसके पीछे पीछे आता है। वह सब कुछ मानता है जो उसने ब्लॉग में लिखा था। सेम टॉपिक पर दोनों का इंटरेस्ट होता है और दोनों में दोस्ती हो जाती है। सूरिन ने सीक्रेट कोड लैंग्वेज बनाया सुमिंग से बात करने के लिए। वे सूरिन की डायरी में एक दूसरे को नोट छोड़ने के लिए रोजाना इसका इस्तेमाल करते हैं। हर दिन स्कूल के बाद वे भूतों की तलाश में शहर में घूमते हैं। सुमिंग सूरिन को जंगल में एक लकड़ी के घर में लेकर जाता है कि उस घर में भूत होगा। वो मोम के एक ब्लॉक पर नक्काशी करते हुए घर का पता लगाते हैं और लंबे समय तक बात करते हैं। सूरिन को सुमिंग से प्यार होने लगता है। वह अचानक से उसे चूम लेती है, जिससे वह उत्तेजित हो जाता है। एक दिन सूरिन सुमिंग और उसके तीन दोस्तों को विस्फोट देखने के लिए कंस्ट्रक्शन साइट पर जाने की योजना बनाते हुए पाते हैं। वह उनके साथ जाते हैं और बच्चे जंगल के रास्ते से जाते हैं ताकि उन्हें कोई देख ना सके। जब वे साइट पर बात करते हैं तो उनमें से एक बच्चा बाहर निकलता है और घर वापस चला जाता है। अन्य चार चट्टान के पीछे छिप जाते हैं, लेकिन कोई विस्फोट नहीं होने पर वह निराश हो जाते हैं। जंगल से गुजरते समय वे एक छोटी सी गुफा में आते हैं। वे इसका पता लगाने का फैसला करते हैं। वो और एक बाद का अंदर और एक के बाद एक गुफा के अंदर जाते हैं। आखिरकार वे गुफा के अंत में पानी में डूबा एक चमकीला पत्थर देखते हैं। सूरिन मानती है कि यह एक मीटोरॉइड है। सुमिंग पानी में डाइव लगाने और पत्थर को बाहर लाने का जिम्मा अपने ऊपर ले लेता है। सुरंग के बाहर लाए जाने पर वस्तु का चमकना बंद हो जाता है। बच्चे देखते हैं कि यह अंडे जैसा दिखता है। ताइसिक नाम के लोगों में से एक का दावा है कि अंडा किसी टाइम घोस्ट का हो सकता है। उसके दादाजी ने एक बार उन्हें बताया था कि पूर्णिमा की रात को पहाड़ों में एक गुफा दिखती है जहां पर भूत रहते हैं। जो कोई गुफा में जाएगा वह बुढ़ा होकर आएगा। दूसरे बच्चे उन पर विश्वास नहीं करते हैं क्योंकि उस, उनकी उम्र हो चली थी। सूरिन को पता चलता है कि उसका हेयर पिन जो कि इसकी माँ की ओर से गिफ्ट था वह गायब है। वह इसे देखने के लिए गुफा में वापस जाती है। वह अपना पिन ढूंढती है और लेकिन यह भी देखती है कि चमकता हुआ अंडा वापस पानी में आ गया है। वह बाहर आती है और देखती है कि अंडा टूट गया है और उसके दोस्त गायब हैं। अंधेरा होने पर वह जंगल में चारों ओर उन्हें ढूंढती है और वह जंगल में खो जाती है और उसे रात भर वहीं रुकना पड़ता है। अगले दिन पुलिस ऑफिसर जंगल में बच्चों की तलाश करते हैं। डिटेक्टिव ओ जांच के प्रमुख हैं। जल्द ही पुलिस को सूरिन जंगल में बेहोश मिलती है। सौभाग्य से वह जीवित है और ठीक है। पुलिस वाले सूरिन से पूछताछ करते हैं और सूरिन सब कुछ बताती है अंडे और उस गुफे के बारे में। पुलिस वाले और वहां के लोग उसकी कहानी पर विश्वास नहीं करते। वह उन्हें गुफा भी दिखाने लेकर जाती है पर वह उसे नहीं मिलता। यह लगभग ऐसा है जैसे पूर्णिमा की रात के बाद वह गायब हो गया हो। पुलिस वाले को सूचित किया जाता है कि लापता लड़कों में से एक जेवुक की लाश शहर के 200 किलोमीटर दूर एक समुद्र तट पर जमीन के नीचे पाई गई है। यह पता चलता है कि उसकी मृत्यु का कारण एक अस्थमा का दौरा था। मामला गुमशुदगी से अपहरण में बदल जाता है। घटना के बाद सप्ताह बीत जाते हैं लेकिन अन्य दो लड़के लापता हो जाते हैं। स्विमिंग के बिना सूरिन अपने पुराने स्वभाव में बदल जाती है। वह भी सभी की तरह टेंशन में है, लेकिन जब वह सच कहती है तो कोई भी उस पर विश्वास नहीं करता। एक दिन वह अपने घर के बाहर से शोर सुनती है। जांच करने पर वहां एक आदमी को जंगल की ओर भागते हुए देखती है। वह उसका पीछा करती है और घने जंगल में इंटर करती है।
दौड़ने के कुछ मिनट बाद वह जमीन पर गिर जाती है। वह उसके पास जाता है और उसे प्यार से देखता है क्योंकि सूरिन सदमे में जम जाती है। वह आदमी पहली बार बोलता है और दावा करता है कि वह सुमिंग है। उसका नाम सुनते ही सूरिन अपने सदमे की स्थिति से बाहर आ जाती है और रोते हुए भाग जाती है। वह डोक्यून की घर के सामने आ जाती है और झट से उसे आदमी के बारे में बताती है। पुलिस को घटना के बारे में सूचित किया जाता है और वे जंगल की तलाश शुरू करते हैं। पुलिस वालों को लगता है कि वह किडनैपर है। चीफ ओ ने सूरिंग से उस आदमी के बारे में पूछा और उसने खुलासा किया कि वह स्विमिंग होने का नाटक कर रहा था। पुलिस वालों को किडनैपर तो नहीं मिला, लेकिन सूरिन की डायरी उसके हाथ लग जाती है। वह और सुमिंग एक दूसरे के लिए नोट छोड़ते थे। बुक की पेज को देखकर वह हैरान रह जाती है क्योंकि वे स्विमिंग के नोट से भरे हुए हैं। उनकी कोड लैंग्वेज का उपयोग करते हुए उसने उन सभी चीज़ों के बारे में लिखा जो जो उसके हेयरपिन लेने के लिए गुफा में जाने के बाद हुआ था। बच्चे अंडे के अंदर क्या है इस बारे में जानने के लिए उत्सुक थे, इसीलिए सुमिंग सूरिन का इंतजार किए बिना जमीन पर तोड़ देता है और वह अंडा खाने निकलता है। जब सूरिन थोड़ी देर के लिए वापस नहीं आती, सुमिंग गुफा के अंदर जाता है और उसे देखता है कि वह जम गई है। वह उसे बात करने और हिलाने की कोशिश करता है लेकिन कोई जवाब नहीं देती। पल भर बाद उसने देखा कि पानी की एक बूंद हवा में उड़ रहा है और वह गुफा के बाहर आता है और ऊपर की ओर देखता है कि हवा में पक्षी भी जमे हुए हैं। लड़के शहर जाते हैं और देखते हैं उनके परिवार सहित सभी लोग रुक से गए हैं। इससे उन्हें एहसास होता है कि उन तीनों को छोड़कर सभी के लिए समय जम गया है, जिसका अर्थ है कि वे जो चाहे वो कर सकते हैं। पहले कुछ दिन के लिए वे दुनिया के टॉप पर थे। वे जब चाहे सो जाते, जब चाहे खाते पीते और चारों ओर खेलते पूरे दिन। एक या दो महीने बाद वे ऊब जाते हैं, इसीलिए वे आइसलैंड छोड़ने और दूसरे शहर में जाने का फैसला करते हैं, यह देखने के लिए कि क्या वे वास्तव में पृथ्वी पर अकेले हैं जो जगह चेंज कर सकते हैं। हालांकि उनकी योजना खराब हो जाती है जब उन्हें पता चलता है कि समुद्र का पानी भी बहना बंद हो गया है, जिसका मतलब है कि नाव डूब जाएगी। सूरिन दर्ज करती है कि जो आदमी जंगल में उससे संपर्क कर रहा था वह वास्तव में सुमिंग था। वह पढ़ना बंद कर देती है क्योंकि अब पुलिस उससे दूर हो रही है। अगर वे उसे ढूंढ लेते हैं तो निश्चित रूप से उसे किडनैपर होने के लिए गिरफ्तार कर लेंगे, इसीलिए वह दावा करती है कि जंगल में मैंने किसी को नहीं देखा था, मैं झूठ बोल रही थी। पुलिस उस पर विश्वास कर लेती है और वह बुक वापस पढ़ना शुरू करती है। कई महीने बाद लड़के मॉल के एक तंबू के अंदर रहना शुरू करते हैं। जेकू का हेल्थ दिन पर दिन बिगड़ता जाता है क्योंकि उसे अस्थमा है और उसका इनहेलर काम करना बंद कर देता है। एक रात उसका दम घुट जाता है और वह धीरे धीरे अपने दोस्तों के सामने गुजर जाता है। सुमिंग और ताइसिक पूरी तरह से बर्बाद हो चुके हैं। भारी मन से वे अपने दोस्त की लाश को पास के समुद्र तट पर जमीन के नीचे गाड़ देते हैं।
मरने के बाद जेकू का शरीर भी औरों की तरह थम जाता है। पाँच साल बीत जाते हैं, लेकिन अब दुनिया वही रहती है। लड़के अब जवान हो गए हैं। हालांकि वे इतने सालों से अलगाव में रह रहे हैं, फिर भी उन्हें उम्मीद है कि किसी दिन दुनिया वापस सामान्य हो जाएगी। स्विमिंग का मानना है कि जब वे 20 साल के हो जाते हैं, उनका समय फिर से शुरू हो जाएगा। ऐसा होने पर वे अमीर बनने के लिए सभी से थोड़े थोड़े पैसे चुरा लेते हैं। हालांकि जब वे 20 वर्ष के हो जाते हैं, तब भी कुछ नहीं बदलता। वे धीरे धीरे उम्मीद खोने लगते हैं और जंगल में एक लकड़ी के घर में रहने लगते हैं। एक दिन वह चिल्लाता है और यह सब बंद करने के लिए कहता है। ताइसिक इसे दूर से देख रहा है और सारी आशा खो देता है। कुछ दिन बाद सुमिंग ने नोटिस किया कि चंद्रमा का आकार बदल रहा है, जिसका अर्थ है कि दुनिया फिर से शुरू होने वाली है। वह ताइसिक की तलाश में जाता है, लेकिन उसे कहीं नहीं मिलता। वह उसे पूरे आइलैंड में खोजता है और अंतिम चट्टान पर पहुंचता है। वह ताइसिक के कपड़े जमीन पर रखे हुए पाता है। उसका दोस्त समुद्र में कूद जाता है अपनी जान देने के लिए और उसी के पीछे स्विमिंग भी कूदता है और तभी समय वापस चालू हो जाता है। वह पानी के बहाव के कारण वह पानी से बाहर आ जाता है। पेज पढ़ने के बाद सोरिन लड़के के घर की ओर भागती है और अंत में अपने दोस्त को देखती है। वे दुनिया को कहानी सुनाने का फैसला करते हैं, लेकिन कोई उन पर विश्वास नहीं करेगा। इस बीच सीसीटीवी फुटेज में पुलिस को पता चल जाता है कि स्विमिंग जंगल में है। उनका मानना है कि वही किडनैपर है। वह इतने लंबे समय से अकेले रह रहा है, इसीलिए उन्हें डर है कि कहीं वह खुद को नुकसान न पहुंचा दे। दर्द से छुटकारा पाने के लिए अगले दिन ताइसिक दोक्युन को दोष देते हुए कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुंच जाते हैं। उनका मानना है कि साइट के विस्फोट ने उनके बेटे को मार डाला और सुरिन कहानियां बना रही है अपने पिता को बचाने के लिए। इस बीच सुरिन और सुमिंग उस अनाथालय में जाते हैं जहां पर सुमिंग रहा करता था। सुमिंग वार्डन को सब कुछ समझाती है और सुमिंग को बुलाने के लिए बाहर आती है। हालांकि उसे तभी उसके पिता ने खींच लिया और सुमिंग दोकिन रात में सुरिन को उसे उसके कमरे में बंद कर देता है, लेकिन सुमिंग पिछले दरवाजे से एंट्री करता है और उसे फ्री करता है। वो यह तय करने के लिए घर से भाग जाते हैं कि उन्हें आगे क्या करना चाहिए। सूरिन को गुफा में दूसरा अंडा देखकर याद आया। वह सुझाव देती है, वह अंडे का उपयोग करती है और एक जवान रूप में दूसरों को यह साबित करने के लिए लौटती है कि सुमिंग निर्दोष है। हालांकि सुमिंग इस विचार के खिलाफ है क्योंकि वह जानता है कि अकेला रहना कितना मुश्किल है। अतीत में उसने जो कुछ भी महसूस किया था उसे जानने के बाद उसे किडनैपर का नाम दे दिया जाएगा। दोक्युन देखता है कि उसकी बेटी गायब है और वह अपने फोन पर उसकी और सुमिंग की तस्वीर पाकर लकड़ी के घर पे चले गया है। वह रात में वहां जाते हैं, सुमिंग पर हमला करता है और सुरिन को वापस घर ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन सुमिंग उसे बाहर निकाल देता है और उसके साथ भाग जाता है। अगले दिन पुलिस लड़की के घर की जांच करते हैं और मानते हैं कि किडनैपर चालाकी कर रहा है। सुरिन ने उसे विश्वास दिलाया है कि वह सुमिंग है। सुरिन के गायब होने की खबर टीवी पर है, इसीलिए पुलिस वाले जल्द दोनों को ढूंढ लेते हैं। अलग होने से पहले वह उस गुफा में मिलने के लिए कहते हैं। सेफ ओह उसे समझाने की कोशिश करता है कि किडनैपर उससे झूठ बोल रहा है, लेकिन वह उस पर विश्वास नहीं करती। वह बाथरूम में जाने का बहाना बनाती है और गुफा की ओर भाग जाती है। वह चमकते अंडे को बाहर लाती है और उसे सुमिंग को सौंप देती है, लेकिन वह उसे वापस करने से मना कर देता है उसे, क्योंकि वह नहीं चाहता कि वह इसका इस्तेमाल करे और अपने दोस्त के मरने का जिम्मा अपने ऊपर लेता है। वह जंगल में भाग जाता है क्योंकि सुरिन उसका पीछा करती है। इसी दौरान पुलिस पहुंच जाती है और पीछा करती है। वे एक चट्टान के अंत में रुक जाते हैं। एक ऑफिसर सुमिंग को पकड़ लेता है और इसमें सुरिन को चट्टान से धक्का लग जाता है। पुलिस वाला सुरिन की मदद करता है, लेकिन उसके साथ चट्टान से लटक जाता है। सुमिंग उन्हें बचाने की कोशिश करता है, लेकिन इससे पहले कि वह कर पाता, वे दोनों पीछे हट जाते हैं। उन्हें बचाने के लिए सुमिंग को अंडा फिर से फोड़ना पड़ेगा और समय को रोकना पड़ेगा। जब सुरिन कुछ सेकंड बाद उठती है, पुलिस वाले के साथ एक समुद्र तट पर होती है। उसे पता चलता है कि सुमिंग ने अभी अभी क्या किया। हालांकि यह उसके लिए केवल एक क्षण भर का समय रहा है, सुमिंग के लिए यह एक और दशक हो गया। फिर उस फिर उसे वापस घर ले जाया जाता है। रात का पुलिस वाला पूछताछ करने आता है कि वे गिरने से कैसे बच गए। सुरिन जवाब नहीं देती है, लेकिन उसे पता चल जाता है कि यह सब सच कह रही थी। वह सुझाव देता है कि वह मीडिया को झूठ बयान दे और कहे कि किडनैपर ने उसके साथ छेड़छाड़ की थी। उसके दोस्त की हत्या का आरोप लगा है, वह गलत साबित हो जाएगा। सुरिन अंत में साइकियाट्रिस्ट को अपनी कहानी बता चुकी है। यह सब सुनकर वह सन्न रह जाती है और इस पर एक किताब लिखना चाहती है। कुछ महीने बाद सुरिन हाई स्कूल के लिए एक अलग शहर में जा रही है। रवाना होने से पहले वह साइकियाट्रिस्ट से मिलती है जो जो उसे वह किताब देती है जो पब्लिश हो चुकी है। जाते वक्त रास्ते में सुरिन अपनी कार की खिड़की से सुमिंग को देखती है और उससे मिलने के लिए दौड़ती है, लेकिन वहां कोई नहीं मिलता। लेकिन कुछ देर बाद दोनों डेक पर मिलते हैं। जैसे ही वे एक दूसरे को घूरते हैं, फिल्म समाप्त हो जाती है। धन्यवाद।